नमस्कार दोस्तों, ये सूर्या स्टार कंपनी का इंडक्शन कुकर है, ये बिल्कुल भी ऑन नहीं हो रहा है। अगर आपके पास में कोई भी कंपनी का किसी भी प्रकार का इंडक्शन कुकर है और वो ऑन नहीं हो रहा है तो इस वीडियो को लास्ट तक देख लीजिए, आपको सब कुछ पता चल जाएगा और आप अपना इंडक्शन कुकर को घर पर ही ठीक कर सकते हो। सबसे पहले मैंने इसको आपको चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए, इसका थ्री पिन को मैंने सीरीज बोर्ड में लगा लिया हूँ और इसका जो स्विच है मैंने इसको ऑन कर लेता हूँ और इंडक्शन कुकर का जो ऑन ऑफ बटन है इसको मैंने ऑन कर लेता हूँ। देखिए, यहाँ पर हमारा लाइट नहीं आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं। इसको मैंने बार बार ऑन करने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन ये हमारा ऑन नहीं हो रहा है। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इंडक्शन कुकर को नीचे की साइड से खोलना पड़ेगा। तो देखिए, इसको इस प्रकार से पलट देना है और यहाँ पर काफ़ी सारे स्क्रू होते हैं, ये सारे स्क्रू को खोल लेना है। मैंने ये सारे स्क्रू को खोल लिया हूँ और ये सारे स्क्रू को खोलने के बाद में इसको कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ से निकाल लेना है। और जब भी आप यहाँ से निकालोगे तो यहाँ पर हमारा ये जो पैनल होता है इसका वायर यहाँ पर सर्किट बोर्ड में कनेक्शन होकर रहता है, तो ये वायर को हमें यहाँ से हटा लेना है। देखिए, इसको मैंने यहाँ से हटा लिया हूँ। कॉयल में एक सेंसर लगा हुआ होता है, इसका भी एक वायर हमारा सर्किट बोर्ड में कनेक्शन होकर रहता है, इसको हमें यहाँ से हटा लेना है। और ये फैन का ये वायर है, इसको भी यहाँ से हटा लेना है। इसमें जो दो तार होता है, ये दोनों तार में से अगर कोई भी तार हमारा बीच से कट जाता है तो इस प्रकार का प्रॉब्लम आता है। दोनों तार है, इसको सबसे पहले सर्किट से हटा लेना है। और सीरीज बोर्ड में ये थ्री पिन को मैंने लगा लेता हूँ। छोटा सा तार को लिया हूँ, इसका दोनों सिरा को मैंने छील लिया हूँ। अब मैंने ये छोटा सा तार के माध्यम से इसको शॉर्ट करके दिखाता हूँ। तो देखिए, हमारा जो सीरीज बल्ब है वो हमारा जल रहा है, तो इसका मतलब हमारा जो ये दोनों तार है ये बिल्कुल सही है। देखिए, ये कांच का जो फ्यूज होता है इसको सबसे पहले चेक करना है। देखिए, जहां पर हमारा 220 वोल्ट एसी सप्लाई का दो पिन होता है उसके बगल में ही ये फ्यूज आपको देखने को मिल जाएगा। इसको मल्टीमीटर के माध्यम से चेक करते हैं। इसको मैंने क्या करता हूँ, ये जो हमारा कंटिन्यूटी वाला मोड है यहाँ पर लगा लेता हूँ और मल्टीमीटर का जो दोनों प्रोब है इनको मैंने क्या करता हूँ, ये जो हमारा फ्यूज़ का दो सिरा है यहाँ पर मैंने लगाता हूँ। तो देखिए, यहाँ पर हमारा कोई भी रीडिंग, यहाँ पर कोई भी साउंड नहीं आ रहा है मल्टीमीटर से। तो इसका मतलब ये जो फ्यूज़ है दोस्तों ये हमारा जल चुका है, यानी कि ये ख़राब हो चुका है। अगर ये फ्यूज़ सही होता तो यहाँ पर हमारा साउंड आता और कुछ यहाँ पर मल्टीमीटर में रीडिंग आता है। तो फ्यूज़ दोस्तों क्यों ख़राब होता है ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, इसको इस प्रकार से पलट दीजिए। यहाँ पर आपको एक आईजीबीटी देखने को मिलेगा और एक ब्रिज रेक्टिफायर देखने को मिलेगा। इन दोनों में से अगर कोई भी एक शॉर्ट हो जाता है तो हमारा क्या होता है, फ्यूज हमारा उड़ जाता है। ये जो आईजीबीटी देख रहे हैं इसको ही हमें चेक करना है, क्योंकि इस प्रकार का सिचुएशन में ज़्यादातर हमारा आईजीबीटी ही खराब निकलता है और ये खराब होने से हमारा पूरा का पूरा इंडक्शन बंद पड़ जाता है, बिल्कुल भी चालू नहीं होता है, फ्यूज वगैरह सब कुछ उड़ा देता है। ये जो आईजीबीटी देख रहे हैं इसमें हमारा तीन पिन होता है। ये हमारा ट्रांजिस्टर जैसा ही होता है, इसका पूरा नाम होता है इंसुलेटेड गेट बाइपोलर ट्रांजिस्टर। इसका जो तीन पिन होता है, इसका फर्स्ट पिन का नाम होता है गेट, सेकंड पिन का नाम होता है कलेक्टर और थर्ड पिन का नाम होता है एमिटर।
तो हमारा ट्रांजिस्टर में क्या होता है, बेस, कलेक्टर, एमिटर, लेकिन इसका जो बेस होता है इसको गेट बोला जाता है, जो कि फास्ट पिन होता है। तो देखिए मल्टीमीटर को क्या करना है, ये जो कंटिन्यूटी वाला मोड है यहाँ पर ही रहने देना है। और इसके बाद में मल्टीमीटर का जो ये दोनों प्रोब है इनमें से कोई भी एक प्रोब को बीच वाला पिन में लगा लेना है और बाकी दूसरा प्रोब को ये दोनों पिन में लगा के चेक करना है। तो देखिए यहाँ पर हमारा फुल शॉर्टिंग दिखा रहा है, ये मल्टीमीटर में हमारा साउंड आ रहा है। तो इसका मतलब दोस्तों ये आईजीबीटी हमारा शॉर्ट हो चुका है और इसी वजह से ही ये इंडक्शन हमारा चालू नहीं हो पा रहा है। सही आईजीबीटी का पहचान कैसे करोगे मैं आपको बता देता हूँ। मान लीजिए आपका बोर्ड में आईजीबीटी सही है तो आपको कैसे पता चलेगा। देखिए मैंने एक सही आईजीबीटी को ले रहा हूँ, ये हमारा बिल्कुल सही है। इसका जो तीनों लेग है, ये तीनों लेग के साथ में जब आप मल्टीमीटर का दो प्रोब को लगा के चेक करोगे तो आपको बिल्कुल भी साउंड नहीं मिलेगा। मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। ये देखिए हमारा बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है। इसके साथ मैं लगाता हूँ, देखिए साउंड नहीं आ रहा है। लेकिन जब आप इसका बीच वाला लेग के साथ में ब्लैक कलर का प्रोब को लगाओगे और इसका थर्ड लेग के साथ में रेड कलर का प्रोब को लगाओगे तो आपका मल्टीमीटर में 400 से 500 के बीच में कुछ रीडिंग आएगा। सिर्फ यही दोनों लेग पर ही जब आप मल्टीमीटर का दोनों प्रोब को इस प्रकार से लगाओगे तो आपको कुछ रीडिंग देखने को मिलेगा और कोई भी पिन पर आपको रीडिंग देखने को नहीं मिलेगा। जैसे कि इसके साथ में मैंने लगा रहा हूँ तो कोई भी रीडिंग नहीं आ रहा है, लेकिन इसके साथ में जब मैंने इस प्रकार से लगाता हूँ तो हमारे यहाँ पर 400 से 500 के बीच में रीडिंग आ रहा है। तो इसका मतलब हमारा आईजीबीटी सही है। तो इस प्रकार से आपका आईजीबीटी सही है या फिर ख़राब है आप चेक कर सकते हो। तो ये जो हमारा आईजीबीटी इस सर्किट में लगा हुआ है ये हमारा पूरा ख़राब है, इसमें फुल शॉर्टिंग है। दोस्तों देखिए इस प्रकार से स्क्रू वगैरह खोल के ये हीटसिंक को अलग कर लेना है। अभी मैंने ये पुराना आईजीबीटी को निकाल लिया हूँ। अभी हमें इसका नंबर चेक करना है। देखिए इसका नंबर है एच ट्वेंटी आर बारह सौ तीन। तो इसका जो मेन नंबर होता है वो होता है एच ट्वेंटी आर. नया आईजीबीटी भी हमारा सेम टू सेम उतना ही नंबर का है। इसका जो नीचे वाला नंबर है इसको आपको यहाँ पर चेक नहीं करना है, सिर्फ जो ऊपर में हमारा एच ट्वेंटी आर लिखा हुआ रहता है या फिर और कुछ लिखा हुआ होगा वो आपको चेक करना है। तो वही सेम नंबर का आपको लगाना है। नया आईजीबीटी का तीनों पिन को मैंने अच्छे से सोल्डरिंग कर लिया हूँ। हीटसिंक के साथ में ये आईजीबीटी को और ब्रिज रेक्टिफायर को स्क्रू के माध्यम से अच्छे से टाइट कर लिया हूँ। तो ये जो हमारा पुराना आईजीबीटी निकला है इसको अभी हम फेंक देंगे, ये हमारा कोई भी काम में नहीं लगेगा। तो अब हमें चेक करना है ये जो हमारा कैपेसिटर होता है, ये कैपेसिटर को अच्छे से देखना है। यहाँ पर दो बड़े-बड़े काला रंग का कैपेसिटर होते हैं, इन दोनों कैपेसिटर को चेक करना है ये कैपेसिटर कहीं हमारा ख़राब तो नहीं है। अगर ये कैपेसिटर ख़राब होगा और हमने यहाँ पर नया आईजीबीटी लगा के इसको यहाँ पर 220 वोल्ट एसी सप्लाई दे देंगे तो ये नया आईजीबीटी भी हमारा ख़राब हो जाएगा। तो जब भी आप नया आईजीबीटी लगाते हो तो ये जो हमारा दो कैपेसिटर होते हैं इनको चेक कर लेना। तो सबसे पहले ये जो कैपेसिटर लगा हुआ है आप लोग देख सकते हैं ये हमारा फट चुका है, तो इसको मैंने यहाँ से हटा लेता हूँ।
ये देख सकते हैं, ये कैपेसिटर को अभी मैंने खोल लिया हूँ, कटने का निशान दिखाई दे रहा है, 0.27 माइक्रोफैराडे का है और 630 वोल्ट का है। तो देखिए ये हमारा नया कैपेसिटर है और इसका वैल्यू मैं आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हैं ये हमारा 0.3 माइक्रोफैराडे का है। यहाँ पर जो पुराना कैपेसिटर लगा हुआ था वो हमारा 0.27 माइक्रोफैराडे का लगा हुआ था। तो ये हमारा 0.3 माइक्रोफैराडे का है, यानी कि ये हमारा थोड़ा सा ज़्यादा वैल्यू का है, तो चल जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो इसका जो दो पिन होता है इसमें भी कोई भी प्लस माइनस नहीं होता है, आप इसको उल्टा सीधा जैसे भी लगा सकते हो। मैं अच्छे से सोल्डरिंग कर लिया हूँ। अब हम क्या करेंगे, फ्यूज को सही करेंगे। तो इस प्रकार का नया फ्यूज अगर आपको मिल जाता है तो यहाँ पर नया फ्यूज को सोल्डरिंग कर लीजिए, ये पुराना फ्यूज को निकाल के। लेकिन अगर आपको नया फ्यूज नहीं मिलता है तो आप अपना घर पर ही फ्यूज बना सकते हो। देखिए इस प्रकार का जो तार होता है इसके अंदर में बहुत ही पतले पतले तार होते हैं, आप लोग देख सकते हैं। तो ये जो पतले तार होते हैं इनमें से चार पांच तार को एक साथ में जोड़ लेना है और इसको यहाँ से कट कर लेना है। ये तार को मैंने फ्यूज का दो पॉइंट के साथ में सोल्डरिंग कर लिया हूँ और पुराना फ्यूज को मैंने नहीं निकाला हूँ, ये पुराना फ्यूज जैसे था वैसा ही है। तो चलिए अब हम इसको फिटिंग कर लेते हैं। अब हम इसको डायरेक्ट में लगाते हैं। तो देखिए अभी मैंने इसको डायरेक्ट में लगा लिया हूँ, जैसे हमारा नॉर्मल बिजली का बोर्ड होता है, और इसको मैंने ऑन कर लेता हूँ। तो ये देखिए ये अभी हमारा 1300 में चल रहा है और यहाँ पर हमारा पानी भी गर्म होने लगा है। यहाँ पर हमारा पानी बढ़िया से उबल रहा है और ये पानी हमारा गर्म हो रहा है और ये इंडक्शन हमारा सही हो चुका है। तो अभी मैंने इसको अच्छे से फिटिंग नहीं किया हूँ, इसको मैंने स्क्रू वगैरह लगा के इसका जो सर्किट था और जो उसका कॉयल था उसको मैंने अच्छे से फिटिंग कर लूँगा। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना और इस प्रकार का वीडियो देखने के लिए अगर हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।